P-Well CMOS Lambda Based Design Rule देखिए हम P-Well CMOS की बात कर रहे हैं जिसमें P-Well है CMOS यानि P-Well है मतलब की N-Substrate है और N-Substrate में P का Well है जो CMOS है यह complex होता है L-N-MOS से उसके fabrication से देखिए इसके rule क्या है आज इसके design rule देखते हैं सबसे पहले जैसे कि मैंने आपको पहले ही बताया था यहां पे VSS और VDD supply होती है circuit में वहां पे एक connection दिया जाता है connection cut दिया जाता है तो उसको हम इस symbol से represent करते हैं यह जो symbol है यह represent करता है कि यहां पे VSS supply है ठीक है और इसके ऊपर एक yellow color का box होता है जो VSS को represent करता है अकर VDD होता है तो उसमें यह contact होता है लेकिन उसमें यह yellow color का box नहीं होता इसमें एक P plus का mask दिया जाता है ठीक है P positive mask P well में P positive mask provide किया जाता है और यह VSS को represent कर रहा है अब यहां पे देखिए हमने क्या किया है VSS में यानि VSS सथ contact किया है किसको end diffusion को end diffusion को VSS सथ contact किया है जब यहां पे सब connection दिया जाएगा तो यहां पे भी तो एक contact होगा लेकिन वो contact cut होगा यह जो होगा, यह होगा contact cut यह तो यह जो है यह represent करता है VSS और VDD की contact को और यह जो है यह represent कर रहा है diffusion और VSS की contact को यह contact cut को represent करता है अब देखिए इसमे अब यहां पे यह N type यह N है न, ग्रीन कलर की है टोटल N type feature को represent कर रहा है अब इसमें क्या है VSS contact है ठीक है ना 2P well में क्योंकि यहां पर यह जो है यह 2 lambda into 2 lambda cut centered को represent करेगा 2 lambda into 2 lambda cut center और 4 lambda into 4 lambda जो overall जो contact होगा उसे represent करेगा अब यह जो सारा है यह जो यह लोगों दर की dot line represent कर हो रही है यह शो कर रहा है P well को तो इस तहां से P well को represent कर सकती है VSS भी हमने विसी VSS की बात की है भी VDD की बात नहीं की है VSS जिस पे P well क्योंकि देखे P well है तो उसमें N की diffusion होती है ठीक है न और इसमें N के substrate होती है उसमें substrate में P का well बना हुआ होता उस well में N की diffusion होती है और इसमें जिस जगा को protect करना होता है वहाँ पे P plus mass को भी apply किया जाता है अब यह जो diagram है इस diagram को मैं एक और format बना सकती हूँ कि वो कहाँ होगा देखे एक और चीज है कि यह इसके बीच का जो distance होगा यहां से यहां तक का यह 2 lambda होगा यह वाला 2 lambda का distance होगा और इसके इलावा यहां से यहां तक कज़ो distance होगा यह lambda का distance होगा ठीक है lambda based design rule है और यह जो होगा यह भी lambda ही होगा अब यह जो है यहां से इस point से यहां तक का यह वाला यह 3 lambda का distance को represent कर जाए इतने ही होगे यह इसका design based rule है अब देखिए जो यह जो हमारा डाइग्राम है जो हमने अभी अभी किया इस डाइग्राम को मैं इस फॉर्म में भी बना सकती हूं यानि कि यह जो कॉंटेक्ट्स है न दोनों इनको मैं इस तरह से भी रिप्रेजेंट कर सकती हूं इनको मैं इस तरह से भी represent कर सकती हूँ, यह तो यह VSS का contact को बहर represent कर रहा है, इसके mask भी होगा, और यह यह P well को represent कर रही है, और यह N को represent कर रहा है, N के साथ जो VSS का contact है उसे represent कर रहा है, सेम यही चीज है, लेकिन हम इसको इस तरह से भी बना सकते हैं, इस चीज को ऐसे भी show कर सकते हैं, या फिर, देखिए मैंने बीच में दोनों की line नहीं लगाई हुई थी, लेकिन अगर हम इन बनो सिधा, ऐसे direct link भी बूसरे के साथ लाइन के साथ, उसको भी ऐसे भी represent कर सकते ह अब देखिए, यह तो हो गया अब VSS की बात, अब VDD की बात करते हैं, VDD supply जहां पर होती है, हमने VSS की supply की, अब VDD की supply, अब VDD है, obviously वहां पर VDD contact तो होगा, ठीक है न, तो वहां पर VDD contact होगा, तो यह जो contact है, यह VDD contact है, अब आगर आपको confused है न, यह VSS contact, VDD contact कहां से आए ह तो आप जो इसके rule है न, जो कि मैंने इसको पहले भी बताया था कि NMOS के जो stick diagram, encoding बताई थी इनकी, उसमें मैंने यह सारे rules करवाय थे, NMOS के, CMOS के, YMOS के, यह सारे rules मैं करवा चुकी हूँ stick diagram में, ठीक है, जब encoding की थी NMOS process की, और CMOS P well process की तब की तब, P well process में मैंने य सारे बताये थे, जहां पर VDD होती है, महा पर यह connection दिया जाता है, जो कि represent करता है VDD supply को, अब देखिए, अब यहां पर VDD है, तो P की diffusion होगी, ठीक है, महा पर N की diffusion, जब पहले वाभी VSS के, NGD उसके उपर बाइट direction में हो रही थी, यह नीचे वाले direction में, P diffusion होगी, अब यह यहां पर VDD के साथ है, तो यहां पर contact cut तो होगा, obviously, contact cut तो होगा न, तो कि contact cut के बिना, हम किसी भी चीज की layout नहीं बनाते हैं, ठीक है न, एक color layout, contact cut के बिना, नहीं ballistic diagram में भी हम contact cut के लिए black color के circular dot लगाते हैं, और जो हमार layout है, उसमें हम mask layout है, उसमें हम इस तरह के symbols हर एक च present किया गया है, और यह P type features को represent करता है, यह P diffusion कैसे है, क्योंकि इसमें यह, जैसे कि हम इसकी stick diagram में, इसकी yellow color की filling होते है, green color की, जो होते है, इसमें outline होती है, P diffusion को हम ऐसे भी ले सकते हैं, ठीक है, यह इसका layout है, अगर आप इस तरह से नहीं लेना चाहते हैं, तो yellow color की line बहार कर सकते हैं, अंदर feeling ना करके, लेकिन P diffusion को इसी form में लिया जाता है, लेकिन अगर हम ब्लैक और वाइट में इस चीज़ को represent करना है, उसका process अलग है, ठीक है, उसके लिए भी मैं अलग से एक वीडियो में prepare करके बतामें कि उनके क्या-क्या symbol है, अगर हम black and white में लेते हैं, तो मैं colorful में represent कर रही हूँ, अब इस में ही ये VDD contact को represent कर रहा है, ये P type feature को represent कर रहा है, अब यहाँ पे यह जो distance होगा, देखिए, यहाँ पे जो होगा एक well बनेगा, ठीक है ना, यानि कि P plus mask बनेगा, यहाँ पे mask होगा, ठीक है, यहाँ पे mask होगा, और यहाँ से, यहाँ स इस mask कर डिस्टेंस है, वो 3 lambda होगा, यह P plus mask है, ठीक है ना, उसमें P plus mask भी था, और यहाँ से, यहाँ तक का mask तक होगा, यह 2 lambda होगा, और यह standard होगे, अब इसके इलावा, इसी चीज को मैं ऐसे भी represent कर सकती हूँ, जैसे कि मैंने end में, end में किया था ना, VSS के साथ, जब हमने end लिया था, contact कर लिया था, उनको जोड़ा था, ऐसे हम इसको भी represent कर सकते हैं, इसका दूसरा version है कि हम इसे ऐसे represent करें, एक तो यह contact कर साथ P diffusion आ जाएगा, और दूसरा BDD का contact आ जाएगा, इस इसको ऐसे भी represent किया जा सकता है, इसमें और उसमें confusion की कोई बात नहीं है, लेकिन जब VSS की है, तो contact कर तो रहेगा, लेकिन जो end diffusion हो upward direction में है, और जब VTT की बात हो रहे है, तो P diffusion है, जो कि downward direction में है, दोना में difference है, ठीक है, अब इसको इस तरह इस form में हम represent करेंगे, ऐसे ह यहाँ पर, यह इसका P plus mask है, अगर आपको P plus mask में problem कि P plus mask कैसे दिया गया है, तो जब मैंने इसका पूरी configuration करवाई हो गया है, P well CMOS की पूरी configuration करवाई है, जिसे हमने P plus mask का use किया था, क्योंकि उसकी जो पूरी derivation है, वो भी की थी, तो उसे हमने P plus mask का use किया था, क्योंकि P plus mask क्या करता है, जहाँ पर यह mask होता है, उस area को uneffect करता है, कि वो area uneffected रहे, अगर हमें कहीं और diffusion करनी है, जहाँ पर diffusion करनी है, महाँ पर mask नहीं apply गिया जाता, यह इसका function होता है, जहाँ आइसे हम इस mask को apply करते हैं protection के लिए, जिसमें हमें कोई changement नहीं चाहिए, इस तरह से ह अब यहाँ पर P well में P plus mask का use किया जाता है, तकि जब कोई किसी और चीज़ की भी diffusion कर सकें, P में N की diffusion करनी है, N में P की, इसे diffusion करते हैं तब P plus mask का use करते हैं, यह P well C loss है, ठीक है, अब यह इस तरह से इस form में से represent करेंगे, अब यहाँ पर यह mask आ गया, अब यह जो distance होगा, यह भी यहाँ से यहाँ तक है, जिसना यह है उतना ही रहेगा, 2 lambda तक का ही distance यह represent करेगा, और इसके इलावा यह जो distance होता है, यह भी 2 lambda का ही होगा, यह यहाँ से यहाँ तक का 3 lambda का है, यहाँ से यहाँ 2 lambda का ही रहेगा, और यह जो पूरा है, यह 4 lambda का होगा, यह भी 4 lambda का ही ह ठीक है ना? ठैंक यू फॉर वाचिंग दिस वीडियो और जादा अपडेटिंग वीडियो के लिए आप हमारे चैनल Learn and Grow पर हमें सब्सक्राइब कर सकते हैं ठैंक यू